ऑलराइट गाइस, तो अभी तक हम लोगों ने काफ़ी चीज़ें कवर कर ली थी और मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे हम लोग डेटा को सेंड करेंगे फ्रॉम व्यू से कंट्रोलर पे। हम लोग को सिंपली मैंने सारा कॉन्सेप्ट पिछले वीडियो में समझाया था, तो आप एक बार वीडियो को चेक करिए, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। तो मैंने सिंपली बताया क्या था कि आप व्यू में जेएसपी में आपको एक फॉर्म बनाना है और फिर उस फॉर्म को सबमिट करा देना है अपने कंट्रोलर के पास। ये सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस की थी। और फिर हम लोग कंट्रोलर पर क्या करेंगे, हम लोग डेटा को गेट कर सकते हैं with the help of at request param annotation, और या फिर हम लोग यूज़ कर सकते हैं at, at model attribute annotation, या फिर हम लोग पुराना तरीका यूज़ कर सकते हैं H T T P servlet request. But ये सब चीज़ करने से पहले हम लोग ये सारा काम करेंगे, पूरा प्रैक्टिकली परफॉर्म करेंगे। बट ये सब चीज़ करने से पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा, एक नया Annotation सीखना पड़ेगा, RequestMapping Annotation. तो ये नया नहीं है, ये हम लोग पहले से यूज़ कर रहे हैं। तो ये Annotation हम लोग को यूज़ करना पड़ेगा काम करने के लिए सबसे पहले। Then हम लोग क्या कर पाएंगे, फॉर्म वगैरह को यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट Annotation है आपके spring MVC का। ये बेसिकली किस लिए यूज़ होता है वो सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं और इसको समझते हैं और फिर इसका एक प्रैक्टिकल करते हैं। फिर हम लोग क्या करेंगे, डेटा को सेंड करेंगे अपने व्यू से कंट्रोलर में। तो चलते हैं, सबसे पहले ये समझते हैं कि ये एट RequestMapping Annotation क्या है, ये किस लिए यूज होता है। तो सिंपली मैंने यहाँ पे स्प्रिंग का डॉक्यूमेंटेशन ओपन करके रखा है और यहाँ पे आप सिंपली सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं कि mapping request with RequestMapping. That means कि हम RequestMapping की हेल्प से क्या कर पाएंगे, अपने रिक्वेस्ट को मैप कर पाएंगे। अब रिक्वेस्ट मैप करने का सिंपली मतलब क्या है, ये चीज़ समझना पड़ेगा। तो अगर आप देखो तो हम RequestMapping Annotation use कर रहे हैं पहले से, ऐसा नहीं कि पहली बार हम लोग यूज कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग RequestMapping Annotation यहाँ पे यूज कर रहे हैं। देखो तो हम लोगों ने यहाँ पे स्लैश होम फायर लिखा हुआ है, RequestMapping के ब्रैकेट में स्लैश होम फायर लिखा हुआ लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है, सिंपली ध्यान से देखिए, जब हम इस पेज को रन करते हैं तो हमारा सिंपली ये आता है, ठीक है। इधर मैं ओपन कर देता हूँ, तो ध्यान से देखिए। तो सिंपली बेसिकली ये ये तो हमारा प्रोजेक्ट का नाम है spring MVC, ये हमारे प्रोजेक्ट का नाम है। बट आपने क्या लिखा है यहाँ पे स्लैश होम, तो ये बेसिकली यूआरएल होता है आपका। ये स्लैश होम आपने यहाँ पे फायर किया है और ये बेसिकली यहाँ पे भी आपने RequestMapping में स्लैश होम लिखा है। तो बेसिकली ये है क्या है, ये आपका यूआरएल है। तो ये यूआरएल आपने मैप कर रखा है इस वाले मेथड से, तो इसको बोलते हैं हैंडलर मेथड। तो ये बेसिकली हैंडलर मेथड से आपने ये यूआरएल क्या करके रखा है, मैप करके रखा है। तो जैसे ही आपने यहाँ पे होम लिखा, इसीलिए ये वाला फंक्शन चला, क्योंकि आपने क्या करके रखा है, यहाँ पे स्लैश होम लिख के रखा है, मैपिंग करके रखी है, और यहाँ भी आप स्लैश होम फायर कर रहे हैं। अगर आप यहाँ कुछ लिख और लिख दोगे तो वो चीज़ लिखनी पड़ेगी, यहाँ पे स्लैश होम की जगह वो चीज़ लिखनी पड़ेगी जो आप यहाँ लिखोगे। तो बेसिकली ये यूआरएल, ये हमारा क्या है, ये है यूआरएल, और इसी यूआरएल को मैप करने के लिए हम लोग यूज करते हैं RequestMapping Annotation. तो बेसिकली अगर हम यहाँ पे आए डॉक्यूमेंटेशन पे अपने स्प्रिंग वाले, तो यहाँ भी ये लोग कह रहे हैं use you use the request mapping annotation for mapping URLs such as slash appointments. That means हम लोग स्लैश होम है, ये इन्होंने एग्जांपल के लिए क्या लिया था, स्लैश अपॉइंटमेंट्स लिया है।
On to a entire class, इसको हम लोग एंटायर क्लास पे यूज कर सकते हैं या फिर पर्टिकुलर हैंडलर मेथड पे यूज कर सकते हैं। तो हम ये दोनों जगह यूज कर सकते हैं। बट हम लोगों ने अभी क्या यूज किया है, हम लोगों ने अपने एग्जांपल पे देखिए मेथड पे यूज किया, that means दूसरा तरीका यूज किया है, मेथड पे यूज किया है। अगर हम चाहें तो इसको क्लास पे भी यूज कर सकते हैं, अभी मैं आपको यूज करके भी दिखाऊंगा, ठीक है, क्लास पे भी यूज कर सकते हैं। तो सिंपली किस लिए है ये, ये बेसिकली रिक्वेस्ट को मैप करने के लिए है, जिससे कि आप अपने हैंडलर को अपने यूआरएल से मैप कर पाओ। देखो ध्यान से, ये बेसिकली आपने क्या दिया, यूआरएल। तो जैसे ही आप RequestMapping स्लैश यूआरएल पास करोगे, अब इसका मतलब ये मैप, ये जो मेथड है वो इस यूआरएल से मैप्ड है। अब आप ये यूआरएल स्लैश होम अपने प्रोजेक्ट के बाद स्लैश होम फायर करोगे तो ये मेथड चलेगा। इसी तरह यहाँ पे स्लैश अबाउट है तो स्लैश अबाउट मैप है इस मेथड से, तो जब स्लैश अबाउट फायर करोगे तो ये वाला मेथड चलेगा। फिर स्लैश हेल्प है तो स्लैश हेल्प फायर करोगे तो ये वाला मेथड चलेगा। इस तरीके से आपको क्या करना है, अपने हैंडलर मैपिंग को RequestMapping की हेल्प से एनोटेट करना है। अब बात आती है, चलो भैया ठीक है, हम लोगों ने क्या कर दिया, यहाँ पे मैपिंग कर दी। और अगर मैं एग्जांपल दिखाऊं तो आप देख भी लो, होम पे होम वाला व्यू चल रहा है, कंट्रोलर चल रहा है, हैंडलर मैपिंग चल रहा है, और साथ ही साथ में हम लोग यहाँ पे अबाउट फायर करेंगे तो हमारा अबाउट वाला चल जाएगा। और अगर हम फायर कर देते हैं यहाँ पे एक और था हेल्प, तो हमारा हेल्प वाला चल जाएगा, ठीक है। सो आपका देखो हेल्प वाला चल गया। तो ये बेसिकली मैपिंग थी, तो जैसे जैसे आप फायर करते गए वैसे वैसे चलता गया, ठीक है। अब बात करते हैं कि एग्जैक्टली इस तरीके से तो आप काम कर सकते हो, आप कोई दिक्कत नहीं। आप डायरेक्ट क्या करो, यहाँ पे मैप अपने हैंडलर मैपिंग, मतलब कंट्रोलर के अंदर जो भी हैंडलर क्लास हैंडल मेथड आपका, उस पर at request RequestMapping annotation लगा दो और ब्रैकेट में क्या पास कर दो, सिंपल अपना यूआरएल पास कर दो, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे फायर पास किया हुआ है। लेकिन अगर डॉक्यूमेंटेशन देखें तो ये कह रहा है कि भैया इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लास पे भी, एंटायर क्लास मतलब पूरी क्लास पे भी यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ में पर्टिकुलर हैंडलर मेथड। तो ये तो हम लोग ने सीख लिया कि भैया हम लोग अपने मेथड पे डायरेक्ट यूज कर सकते हैं, बट अगर आपको क्लास पे यूज करना है तो कैसे करना है, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। अगर आपको क्लास पे यूज करना है तो सिंपली आप कंट्रोलर के नीचे लगा सकते हो RequestMapping और यहाँ पे भी यूआरएल दे सकते हो। अब ये जो यूआरएल होगा वो आपके सारे हैंडलर के लिए होगा। That means अब इस क्लास के अंदर जितने भी हैंडलर आप बनाओगे सब relative to this related to this URL होंगे। That means जैसे मैंने मान लो एक नया यूआरएल बना दिया, नीचे उन्होंने बनाया हुआ गेट फॉर डे वाला जो मेथड बनाया उसके अंदर एक यूआरएल बनाया हुआ है स्लैश डे, ठीक है। अब होगा क्या, अगर आपने RequestMapping क्लास पे ही लगा दिया ना तो ये सारे मेथड इस यूआरएल के बाद यूआरएल से चलेंगे। मतलब पहले आपको ये यूआरएल लिखना पड़ेगा, then आपको ये यूआरएल लिखना पड़ेगा। इसको और अच्छे समझते हैं हम यहाँ पे प्रैक्टिकली करेंगे, ध्यान से देखिएगा। सपोज आपने क्या किया, ये लिखा तब तो ठीक था, मतलब आपने मेथड पे डायरेक्ट लगाया तो आपको पता है कि आपको स्लैश होम फायर करना। बट सपोज हम यहाँ पे लगा देते हैं एट द रेट और यहाँ पे भी हम लगा देते हैं RequestMapping. That means सबसे पहले आप क्लास तक पहुंचोगे। तो मैंने कहा चलो भैया ये है हमारा ये हमारा फर्स्ट, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट कंट्रोलर है, ठीक है। तो हमने स्लैश फर्स्ट मार दिया। आप ध्यान से देखिएगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं सिंपली ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि अब देखो इन्होंने भी यहाँ पे यूज किया था अपॉइंटमेंट्स, ठीक है, यहाँ पे इन्होंने क्या यूज किया था अपॉइंटमेंट्स, तो हम लोगों ने सिर्फ फर्स्ट यूज कर लिया। अब ध्यान से देखो, होम तक पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको फर्स्ट फायर करना पड़ेगा। दैट मीन्स अब ये जो यूआरएल आपने मैपिंग की है वो relative to this URL, that means इसके बाद ही आप ये लिखोगे तभी ये होम चलेगा, डायरेक्ट होम लिख दोगे तो नहीं चलेगा। तो जब भी आप कंट्रोलर पे RequestMapping लगाओगे तो इसके जितने भी यूआरएल हैं वो सारे यूआरएल उसके रिलेटिव में काम करेंगे। जैसे अब हम लोगों ने यहाँ पे कंट्रोलर क्लास पे ही लगा दिया फर्स्ट, तो अब अब क्या होगा, ये फर्स्ट जो है वो सब हैंडलर मैपिंग के यूआरएल से पहले आएगा। दैट मीन्स अगर ये वाला मेथड चलाना है तो आपको लिखना पड़ेगा स्लैश फर्स्ट स्लैश होम, तब ये चलेगा। अबाउट चलाना है तो स्लैश फर्स्ट फिर स्लैश होम लिखना पड़ेगा तब चलेगा। मैं आपको दिखाता हूं प्रैक्टिकली। यहाँ पे आएंगे और अगर अबाउट पे रिफ्रेश करूंगा तो ध्यान से देखिएगा यहाँ पे एरर आ जाएगी, ठीक है। देखिए 404 नॉट फाउंड। अब अगर आपको अबाउट चलाना है, ये वाला चलाना है, तो सबसे पहले आपको आना पड़ेगा फर्स्ट पे। दैट मीन सबसे पहले आप फर्स्ट फायर करो, देन आप अबाउट फायर करो। तो मैंने कहा चलो भैया हम लोग पहले फर्स्ट फायर कर लेते हैं, देन आप अबाउट फायर कर लेते हैं। तो सिंपली देखो यहाँ पे चल गया। इसी तरह आप फर्स्ट फायर करोगे, देन आप क्या फायर करोगे, आप होम फायर करोगे, तब ये चलेगा। अब आप लोग सोच रहे हो कि फर्स्ट क्या है, ये फर्स्ट आपके कंट्रोलर पे जो आपने RequestMapping लगाया था वो चीज है। कंट्रोलर पे फर्स्ट, दैट मीन्स आप सिंपली सोचो, खुद सोचो, अगर यहां नहीं लगाया तब तो आप डायरेक्ट यूज कर लोगे होम, जो भी आप लिखोगे मेथड के लिए, जो भी यूआरएल दोगे वो यूज कर लोगे, काम हो जाएगा। बट अगर आप अपने कंट्रोलर पे लिख देते हो RequestMapping, तो आप इस यूआरएल तक पहुंचने के लिए भाई बड़े भाई तक पहुंचोगे तब छोटे भाई तक पहुंचोगे। दैट मीन्स दो दरवाजे हैं आपके घर में। अब मेन दरवाजा है और अंदर वाला दरवाजा है। तो अंदर वाले दरवाजे तक पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको बाहर वाले दरवाजे पहुंचना पड़ेगा। तो पहले होम फायर करने से पहले आपको फर्स्ट फायर करना पड़ेगा, देन आपका होम यूज हो पाएगा। अगर यहाँ पे बाहर वाला दरवाजा है तो। लेकिन सपोज आपके पास बाहर वाला दरवाजा ही नहीं है, फिर क्या करोगे आप, तब आप क्या करोगे, उस केस में आप डायरेक्ट अंदर वाले दरवाजे को यूज करोगे। दैट मीन्स आप डायरेक्ट होम को यूज कर सकते हो, अबाउट को यूज कर सकते हो और हेल्प को यूज कर सकते हो। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा RequestMapping. अब देखिए ध्यान से, कुछ चीजें और भी है, ध्यान से देखिए, कुछ चीजें और भी हैं। इसके साथ आप बहुत सारी चीजें यूज कर सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज है, इसके साथ आप यूज करोगे मेथड्स, ठीक है। जैसे जो रिक्वेस्ट है, जैसे रिक्वेस्ट यहाँ पे हम लोग मारेंगे, जब स्लैश होम फायर करेंगे तो ब्राउजर क्या करेगा, स्लैश होम जैसे ही आप फायर करोगे यहाँ पे, जैसे आपने फर्स्ट स्लैश होम फायर किया तो ये पेज ओपन हुआ, तो यहाँ पे गेट की रिक्वेस्ट गई। गेट का मतलब सिंपल गेट की रिक्वेस्ट गई है। गेट एक मेथड होता है, अगर आपको एचटीटीपी प्रोटोकॉल के बारे में पता है तो सिंपली गेट क्या है, एक मेथड है जिसकी हेल्प से हम ब्राउजर या हम लोग क्या कर सकते हैं, रिक्वेस्ट मार सकते हैं। तो सिंपली गेट की रिक्वेस्ट गई। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, इसमें समझाता हूँ, तो यहाँ पे जो रिक्वेस्ट है व्यू से कंट्रोलर तक का, वो मेथड के फॉर्म में जाती है। जैसे अगर मैं आपको दिखाता हूं तो मेथड, मेरा मेथड कहने का तरीका मतलब क्या है, ये देखिए, ये हो सकता है गेट के फॉर्म में हो सकता है, ये पोस्ट के फॉर्म में हो सकता है, और ब्राउजर ब्राउजर बेसिकली गेट और पोस्ट ही मारता है। बट आप और भी तरीके यूज कर सकते हो, जैसे आप एपीआई कोई बना रहे हो तो आप डिलीट यूज कर सकते हो, ठीक है, डिलीट मेथड यूज कर सकते हो। इसी तरीके से डिलीट पुट यूज कर सकते हो, ऐसा करके बहुत सारे मेथड आप यूज कर सकते हो। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। सो आप डिलीट भी डिलीट यूज कर सकते हो, पुट यूज कर सकते हो, ऐसा करके एन नंबर ऑफ तरीके हैं इसको फायर करने के लिए। तो बेसिकली हम क्या कर सकते हैं, जब यहाँ रिक्वेस्ट हम लोग कंट्रोलर बना रहे हैं तो हम ये स्पेसिफाई कर सकते हैं कि ये कंट्रोलर या ये हैंडलर किस मेथड के साथ काम करेगा। सपोज यहाँ पे आपको मेथड स्पेसिफाई करना है ये यहाँ पे, क्योंकि बाय डिफॉल्ट तो गेट है, कोई इशू नहीं, ठीक है। बट अगर आपको क्या करना है, आपको स्पेसिफाई भी करना है, सो आप क्या करोगे, यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे ब्रैकेट में कुछ चीजें स्पेसिफाई करोगे। आप लिखोगे पाथ, तो ये बेसिकली आपका पाथ था जो आपने स्लैश होम स्लैश होम डाला था, ये बेसिकली आपका क्या था, पाथ था। और फिर आप यहाँ लिखोगे मेथड, और मेथड में आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे रिक्वेस्ट, ठीक है, रिक्वेस्ट मेथड डॉट आपको मिल जाएंगे यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीजें, get, delete, head, option, patch, post, put, delete, trace, ऐसे करके है। तो मैं यहाँ पे सिंपली यूज करूंगा गेट। तो अब बेसिकली यहाँ पे क्या हो गया, अब क्या होगा, अब आपने यहाँ पे स्पेसिफाई किया है कि ये जो मेथड है या ये जो यूआरएल है, इस पे जो सबमिशन होगा वो किस किस मेथड के फॉर्म में होगा, गेट के फॉर्म में होगा। तो अब ये गेट के लिए ही सपोर्ट करेगा। तो ध्यान से देखो, अगर मैं यहाँ सेव कर देता हूँ और अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो गेट के फॉर्म में रिक्वेस्ट आ रही थी तो यहाँ पे चल रहा था। बट अगर सपोज आपने यहाँ पे स्पेसिफाई कर दिया पोस्ट, अब बाय डिफॉल्ट तो गेट होता है, तो जैसे मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो जाएगी गेट के फॉर्म में रिक्वेस्ट। तो आप देखोगे जैसे मैं रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे एरर आएगी, वो कह रहा है मेथड नॉट अलाउड, मतलब ये मेथड यहाँ पे अलाउड नहीं है गेट, क्योंकि ये जो ब्राउजर है वो गेट रिक्वेस्ट यूज कर रहा है और जो यहाँ पे आपका मेथड है वो पोस्ट ले रहा है, तो दोनों मिसमैच हो गए। ब्राउजर गेट मार रहा है और हमारा जो मेथड है वो पोस्ट ले रहा है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो। तो अभी जब हम लोग फॉर्म सबमिट करेंगे तो हमारी रिक्वेस्ट किसके फॉर्म में भी होगी, वो हमारे पोस्ट के फॉर्म में होगी। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे मेथड स्पेसिफाई करेंगे। साथ ही साथ में कोई जरूरी नहीं गेट और पुट हो, आप और भी मेथड यूज कर सकते हो। जैसे अगर आपको डिलीट यूज करना है तो यहाँ पे आप डिलीट यूज कर सकते हो, ऐसा करके मेथड्स यूज कर सकते हो। तो फिर आपको क्या करना होगा, ये वाला सिंटेक्स यूज करना होगा। आई थिंक आपको समझ में आ गया, बट अभी फिलहाल हम गेट यूज करेंगे। जब पुट की बारी आएगी तो मैं आपको समझाऊंगा। तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा कि बेसिकली RequestMapping Annotation क्या है, किस तरीके से काम करता है। तो बेसिकली अगर यहाँ पे डेफिनेशन पे जाएं तो डेफिनेशन जैसा स्प्रिंग का डॉक्यूमेंटेशन बता रहा है, स्प्रिंग का डॉक्यूमेंटेशन क्या बता रहा था कि बेसिकली हम लोग RequestMapping Annotation अपने यूआरएल्स को मैप करने के लिए यूज करते हैं। या तो हम क्लास पे यूज कर सकते हैं और या तो हम पर्टिकुलर मेथड पे यूज कर सकते हैं। डिफरेंस यही, अगर आप मेथड पे यूज करोगे तो आप डायरेक्ट मेथड का जो यूआरएल होगा उसको फायर करोगे मेथड को चलाने के लिए। बट अगर आप क्लास पे यूज करोगे तो सबसे पहले आप क्लास क्लास का जो यूआरएल स्पेसिफाई किया है उसके बाद स्लैश लगा के आपको मेथड का यूआरएल यूज करना पड़ेगा। और इन्होंने बताया भी आगे, अगर आप देखो typically the class level annotation maps the specific request path onto a form controller with additional method level annotation और ठीक है। और यहाँ पे देखो बताया हुआ है primary primary mapping for specific HTTP method. अगर आपका स्पेसिफिक एचटीटीपी मेथड बताना भी है तो आप गेट पोस्ट बता सकते हो अपने RequestMapping के ब्रैकेट में, जैसा हम लोगों ने यहाँ पे यूज किया है। सो आई थिंक आपको अब क्लियर होगा कि RequestMapping कैसे यूज करोगे, कैसे क्लास पे यूज करोगे, कैसे मेथड पे यूज करोगे, कैसे आप पाथ के साथ साथ आप मेथड भी स्पेसिफाई करोगे, क्योंकि ये चीज़ जरूरी है और ये चीज़ अभी आगे काम आने वाली है। सो आई थिंक आपको समझ में आएगा RequestMapping Annotation. अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग data, sending data from view का थोड़ा सा मॉड्यूल आगे करते हैं। और सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, क्योंकि हमको दो चीज़ तो बनानी है, हमको पता है। सबसे पहले हमें व्यू बनाना है, फिर कंट्रोलर बनाना है। तो सबसे पहले हम व्यू बनाएंगे, व्यू में हम लोग फॉर्म बनाते हैं, देन हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोलर पे फॉर्म को हैंडल करेंगे, दैट मीन्स उसका डेटा गेट करेंगे, तब हमारा ये जाके मॉड्यूल Complete होगा। लेकिन उससे पहले हमें समझना था, क्या समझना था, हम लोग को ये समझना था कि भैया at the rate RequestMapping Annotation किस लिए यूज होता है, तभी आप क्या कर पाओगे, मैपिंग वगैरह कर पाओगे। बाद में हम लोग at the rate path variable भी देखेंगे, कैसे आप यूआरएल में डेटा ला सकते हो। सो आई थिंक आपको ये वाली वीडियो समझ में आएगी, इसमें जो मैंने यूजफुल कॉन्सेप्ट बताया वो आपको समझ में आया होगा। और अगले वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, अपना ये वाला मॉड्यूल जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इसको Complete करने की कोशिश करेंगे, यहाँ पे फॉर्म डिजाइन करेंगे और जो भी चीज़ें जरूरी होगी वो मैं आपको बताऊंगा। सो इस वीडियो को, इस वीडियो को आप देखिए, अगर आपको कंटेंट यूजफुल लगा तो आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।